नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं भारतीय सेना में होने वाले लैंगिक भेदभाव के बारे में। दरअसल एक मामला Supreme Court पहुंचा है जहां पर भारतीय सेना की महिला अधिकारियों ने यह प्रस्तुत किया है कि भारतीय सेना के अंदर पदोन्नति करते हुए पुरुषों को वरीयता दी जाती है, जबकि महिलाओं के लिए बहुत ही कम अवसर उपलब्ध कराए जाते हैं। इस मामले पे ज़रूरी है कि कोर्ट संज्ञान ले और व्यवस्था में समानता स्थापित करने का आदेश दे। तो बेहद महत्वपूर्ण विषय है अपने आप में, जहां हम एक तरफ बातें करते हैं महिला समानता की, लैंगिक समानता की, और इसके अलावा हम लोग चाहते हैं कि महिला सशक्तिकरण हो, महिला को हर क्षेत्र में आगे अनेक अवसर मिले। वहीं दूसरी तरफ भारतीय सेना जैसे एक महत्वपूर्ण क्षेत्र के अंदर महिलाओं को लगातार पिछला रखना, हतोत्साहित करना बहुत ही बड़ा चिंता का विषय अपने आप में है। तो इसी प्रकार से हम लोग को मामला समझना होगा। तो फिलहाल जो ये स्थिति है, यह जो केस है, इसके लिए महिला अधिकारियों के एक समूह ने संयुक्त रूप से एक याचिका लगाई थी Supreme Court में, और Supreme Court में याचिका लगाने के बाद में कोर्ट ने आदेश दिया था कि भारतीय सेना के साथ ही केंद्र सरकार दोनों ही एक Affidavit सबमिट करें, एक हलफनामा दें, और हलफनामा देते हुए यह बताएं कि यह आरोप कितने सही हैं, कितने गलत हैं, और अगर गलत है तो उस संबंध में फिर अंतिम निर्णय जो होगा वह कोर्ट के द्वारा लिया जाएगा। यदि ये सारे आरोप सही हैं तो उस संबंध में अंतिम निर्णय कोर्ट के द्वारा लिया जाएगा, वहीं गलत है तो ऐसी स्थिति में मामले को तब भी देखा जाना जरूरी है। तो इसी वजह से वर्तमान में हमारे पास में न्यूज़ यह है कि हमारी जो सेना है उसकी तरफ से और केंद्र सरकार की तरफ से एक हलफनामा जो है वह भेज दिया गया है Supreme Court को, और हलफनामा भेजते हुए यह स्पष्ट किया गया है कि देखिए जी, हम अपने यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं कर रहे हैं। जो हमारी नीतियां हैं, जो हमारे नियम हैं और जो हमारे यहाँ पदोन्नति के लिए व्यवस्था स्थापित है, हम उसका ही लगातार पालन कर रहे हैं, समानता के आधार पर कर रहे हैं, और जब जिसको पदोन्नति मिलनी चाहिए हम उसे लगातार पदोन्नत भी कर रहे हैं। हालांकि देखने वाली स्थिति यही है कि वे महिला अधिकारी जिनको पदोन्नति नहीं मिल पाई है उनके द्वारा ही यह मामला कोर्ट तक ले जाया गया है। इसके अलावा यह भी देखने में आया कि महिलाओं के एक अच्छे खासे समूह को, यानी कि एक अच्छी खासी संख्या में महिलाओं को कर्नल के पद पे पदोन्नत कर दिया गया है पहले ही। तो चीज़ें खास है अपने आप में, लैंगिक भेदभाव देखने को मिल रहा है भारतीय सेना के अंदर, Supreme Court का इन्वॉल्वमेंट है, Central Government का भी इन्वॉल्वमेंट है, Indian Army का भी इन्वॉल्वमेंट है, एक महत्वपूर्ण बन जाता है विषय अपने आप में ये। तो मेंस के अंदर अगर प्रश्न आएगा तो कुछ इस रूप में मेंस में प्रश्न आप लोगों से पूछा जाने की संभावना है। तो ज़रूरी है कि आप लोग अपने नोट्स को तैयार कर लीजिए ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या का सामना करना ही ना पड़े।
चलते हैं आगे और मामला समझते हैं क्या क्या रहा है। तो देखिए, भारतीय सेना पर पुरुष समकक्षों की तुलना में महिला अधिकारियों को कर्नल के पद पर पदोन्नति में भेदभाव और लैंगिक पूर्वाग्रह का आरोप लगाया गया है। जैसा कि विषय आपको मैं अब तक बताता हुआ आ रहा हूं कि महिलाएं कह रही हैं कि भारतीय सेना आज भी पूर्वाग्रह से ग्रसित है, यानी कि भारतीय सेना में शुरुआत से यह माना जाता था कि थोड़ा सा बल वाला काम है, साहस वाला काम है, जोखिम अधिक है। तो इसके आधार पर यह माना जाता था कि महिलाएं जोखिम वाला काम नहीं कर सकती, साहस वाले काम में आगे नहीं रह सकती। तो पैटर्न ये चला कि सिर्फ और सिर्फ सेना के क्षेत्र जो थे यह पुरुषों के लिए खुले रहे, महिलाओं के लिए बंद रहे। अब महिलाओं के लिए ये जो क्षेत्र बन रहे उसके बाद लगातार याचिकाएं लगाई गई, डिमांड की गई कि महिलाओं को भी इस क्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर दिए जाने चाहिए, आप पूरी तरह से महिलाओं को हतोत्साहित नहीं कर सकते। तो हमने देखा धीरे धीरे व्यवस्था में परिवर्तन भी हुआ, लेकिन अभी भी पूरी तरह से चीजें नहीं बदली है, ऐसा हम लोग यहाँ पर देख भी पा रहे हैं। तो महिलाओं जो अधिकारी हैं उन्होंने ही प्रस्तुत किया है कि उनके जो पुरुष समकक्ष हैं उनकी तुलना में उन्हें पदोन्नति में भेदभाव का सामना करना पड़ रहा है और जो वहां का सिस्टम है वो लैंगिक पूर्वाग्रह से ग्रसित है। यहाँ पर इन्होंने जो आरोप प्रस्तुत किए हैं उन आरोपों में पहला आरोप यह है कि पुरुषों और महिलाओं के लिए पृथक पदोन्नति व्यवस्था है, यानी कि जो सिस्टम होना चाहिए प्रमोशन का, प्रमोशन कर तो रहे हैं लेकिन अलग-अलग सिस्टम के आधार पर कर रहे हैं। अब जब एक ही हम लोग क्षेत्र में काम कर रहे हैं, हम लोग की जिम्मेदारियां समान हैं, तो समान जिम्मेदारियां, समान कार्य, समान क्षेत्र के अंदर विभिन्न प्रकार की पदोन्नत प्रणालियों को लागू करना कहां तक न्याय संगत है। एक सिस्टम यह देखा जा रहा है पुरुषों का जो पदोन्नति हो रही है यह सामान्य बोर्ड के द्वारा हो रही है, जो सिस्टम चला आ रहा है उसके आधार पर हो रही है। वहीं महिलाओं के लिए कुछ अलग से पैनल बनाए जा रहे हैं और वो जो पैनल है वह पहले नामों को सिलेक्ट करते हैं, फिर उसके बाद पदोन्नति करते हैं, ये देखा जा रहा है। तो इसलिए जो महिला अधिकारी वो कह रही है कि सिस्टम तो अलग अलग है दोनों के लिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ये गड़बड़ है। वहीं एक चीज़ देखी गई है कि पुरुषों के लिए जो भी चीज़ें तैयार होती हैं, जब पुरुषों के नामों को पैनलाइज किया जाता है तो लगभग तीन अवसर तो पुरुषों को यहाँ पर मिलते हैं, जबकि महिलाओं के मामले में ऐसा देखने को भी नहीं मिल रहा है। पुरुषों के मामले में यह है कि तीन अवसर मिलेगा, अगर तीन अवसर में नाम नहीं आता तो उसके बाद अपने विवेक के आधार पर या अपनी अलग-अलग स्थितियों के आधार पर नामों पर निर्णय लिया जा सकता है। लेकिन महिलाओं की स्थिति में यह तीन बार वाला विकल्प भी मौजूद नहीं है। जिस तरह से पैनल चल रहा है, जो नाम सिलेक्ट हो गए हो गए, नहीं हो गए तो फिर बाद की बात अलग रहेगी। ठीक, लैंगिक भेदभाव वाली स्थिति इसी प्रकार से बनी हुई है। देखने में यह आ रहा है कि जब प्रमोशन हो रहा है तो पुरुषों की अधिक संख्या हो रही है, महिलाओं की कम संख्या रह जा रही है। और जो महिलाओं की कम संख्या है उसके अंदर भी चिंता का मामला यह बना हुआ है कि बाकी और जो है उनको मौके नहीं मिल पा रहे हैं।
महिलाओं के लिए अफसरों की अनुपस्थिति, ये खुद वहां पर महिला अधिकारियों के द्वारा प्रस्तुत किया गया है कि भारतीय सेना की स्थिति आज भी इस प्रकार बनी हुई है कि यहाँ पर महिलाओं के लिए अफसर जो है बहुत कम है, बहुत कम इस प्रकार है कि लगभग हम लोग अनुपस्थित मान सकते हैं। और बहुत सारी जो महिला अधिकारी हैं वह खुद इस चीज़ को देख रही हैं, समझ रही हैं कि जब उनके लिए अफसरों की अनुपस्थिति रहती है, उन्हें देखने को मिलता है कि मेहनत करने के बावजूद, साहस के साथ सब क्षेत्रों में लगे रहने के बावजूद पदोन्नति नहीं मिल रही है, उनके जो भी कार्य हैं उनको सराहा नहीं जा रहा, तो ऐसी स्थिति में अंततः वह क्षेत्र से बाहर निकलना यानी कि अपने पद से रिजाइन देना ही उचित समझते हैं। यह चीज़ भी गलत है। और ऐसे बहुत सारी महिलाओं के नाम इन्होंने प्रस्तुत किए हैं जिन्होंने खुद ही रिजाइन कर दिया है इसी कारण से। विशेष चयन बोर्ड के माध्यम से पदोन्नति, जैसे कि आपको बताया कि पुरुषों के लिए अलग सिस्टम है, महिलाओं के लिए अलग सिस्टम है, तो यह भी गलत माना जा रहा है। और यह भी एक आरोप लगाया गया है कि पुरुषों को वरीयता दे रहे हैं, जो कि गलत है। इसके साथ ही यह भी माना गया है कि महिलाओं के जो सिस्टम है वह इस प्रकार बना हुआ है कि एक दौर में जिन महिलाओं के नाम पर विचार कर लिया जाता है, एक राउंड में जो महिलाएं शामिल हो जाती हैं, अगर वह उस राउंड में क्वालिफाई नहीं होती तो जब अगले राउंड के नाम आते हैं उन पर विचार किया जाता है, तो तब यह देखा जाता है कि पिछले राउंड की महिलाओं के नाम ही उसमें शामिल है, जो नई महिलाओं के नाम शामिल होने चाहिए थे वह नए नाम महिलाओं के शामिल नहीं हुए हैं। ये भी गड़बड़ रहती है, तो यह भी एक आरोप है। तो इस प्रकार से अलग अलग आरोप लगाए गए हैं भारतीय सेना की जो प्रणाली है, जो व्यवस्था है उसके ऊपर। और जो मुख्य आधार है इसके अंदर, अगर हम लोग इसको एक बात के अंदर सारांशित करें तो सीधा सीधा यही देखने को मिल रहा है, लैंगिक भेदभाव की स्थिति और महिलाओं के लिए पदोन्नति के अवसर ना होना। चीज़ें क्लियर हैं आप लोग को, तो यह सारे आरोप लगाए हैं। अब इन्हीं आरोपों के आधार पर जवाब मांगा गया था, तो जवाब के आधार पर क्या-क्या मामला हम लोग के सामने आया है, जरा एक बार उस चीज़ों को समझते हैं, क्या-क्या प्रस्तुत किया गया है Central Government और हमारी Indian Army की तरफ से, वह देखते हैं। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से रहा है महिलाओं का इतिहास। संघर्षपूर्ण है लेकिन अभी भी संघर्ष जारी ही है, ये हम देख सकते हैं। तो उच्चतम न्यायालय को हलफनामा भेजा गया है, यानी कि Affidavit भेज दिया गया है। उसमें इन्होंने साफ-साफ स्पष्ट किया है कि देखिए, चाहे कोई पुरुष अधिकारी हो चाहे महिला अधिकारी हो, जब कभी भी पदोन्नति की बात आती है तो योग्यता पे ध्यान दिया जाता है, वहीं पिछली नीतियों के साथ में कोई छेड़छाड़ नहीं होती, पिछली नीतियों का पूरा पूरा पालन सुनिश्चित किया जाता है। और अभी वर्तमान में जो सिस्टम है वह पूरी तरह से लिंग तटस्थ है, यानी कि किसी प्रकार का लैंगिक भेदभाव तो नहीं है। हाँ, आपका जो एक्सपीरियंस रहा है, आपके जो ईयर ऑफ सर्विसेज रहे हैं, आपके जो पिछली अचीवमेंट्स रही हैं, हम लोग उसके आधार पर थोड़ा सा वरीयता दे सकते हैं, इसमें कोई दो राय बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि जो इनकी तरफ से Affidavit भेजा गया है अभी Supreme Court को, अभी उसको लेकर के कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। एक अप्रैल की डेट जो है निर्धारित की गई है Supreme Court के द्वारा, और उस दिन भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ साहब की जो बेंच है वह इस Affidavit को देखेगी, जानेगी, समझेगी और आगे कार्रवाई को बढ़ाएगी।
इसके साथ ही एक खास बात देखने वाली हमारे सामने अब यह आई है इस केस के अंदर कि ये पहला मौका नहीं है जब भारतीय सेना के ऊपर लैंगिक भेदभाव का आरोप लगा है। देखा जाए तो यह अब तीसरा अवसर हो गया है जब इस प्रकार से मामला सामने आया है। पहली घटना हुई थी फरवरी 2020 में और दूसरी हुई थी मार्च 2021 में। ये दो मामले पहले ही हो चुके हैं और हम देख रहे हैं कि 2024 मार्च के महीने में फिर एक ऐसा ही मामला आ गया है। जब फरवरी 2020 में Supreme Court ने निर्णय दिया था तो साफ-साफ यह कहा था कि महिलाओं के लिए जो शॉर्ट सर्विस कमीशन है, जी हाँ, आप लोग को यह बात ध्यान रखना है कि सिस्टम यह चल रहा था कि महिलाओं को शामिल तो कर लिया गया था, लेकिन शॉर्ट सर्विस कमीशन के आधार पर ही महिलाओं को सेना में शामिल किया गया था, यानी कि एक थोड़े समय की सर्विस जनरली उनके लिए अलॉट की जाती थी। तो यहाँ पर Supreme Court ने कहा कि देखिए जो शॉर्ट सर्विस कमीशन चल रहा था आपका, अभी वो सब ठीक है, लेकिन उसके बाद अब ज़रूरी है कि आप लोग महिलाओं को परमानेंटली कमीशन करने की चीज़ों पर ध्यान दें। ठीक है, अभी आपने छोटी छोटी सेवाओं के लिए थोड़े थोड़े समय के लिए किया था, लेकिन अभी स्थिति बदल गई है, महिलाएं अच्छा समय दे चुकी हैं, चीज़ों को समझ चुकी हैं, तो ज़रूरी है कि आप उनको परमानेंटली कमीशन कर लीजिए अपने साथ में। और परमानेंटली कमीशन आपको करना है, सिर्फ करना ही नहीं है बल्कि जो शारीरिक सीमाओं को आप हर बार बाधा बनाते हैं महिलाओं के विकास के लिए, उस तरफ नहीं जाना। ऐसा नहीं है कि फिर एक बार आप शारीरिक बाधाओं को बीच में लेकर के आए और मामला गड़बड़ा दें, इस तरफ ध्यान नहीं देना है। वहीं लैंगिक रूढ़िवादिता की तरफ भी बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। ये सब पुरानी बातें हैं, समय बदल गया है और महिलाएं आज के समय में जब हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं तो सेना के क्षेत्र में भी आगे बढ़ेंगी। और आजकल सभी तो बोल रहे हैं, आप भी बोल रहे हैं, हम भी बोल रहे हैं, सब बोल रहे हैं कि हमारी छोरियाँ छोरों से कम है के, जब नहीं है तो फिर हर क्षेत्र में मौका मिलना चाहिए जो भी इच्छुक है, इसमें कोई दो राय नहीं। तो Supreme Court ने खुद कहा था फरवरी 2020 में कि बिल्कुल परमानेंटली कमीशन कीजिए महिला अधिकारियों को और शारीरिक सीमाओं को यहाँ बाधा ना बनने दीजिए और लैंगिक रूढ़िवादिता को सामने ना आने दीजिए। चीज़ें चली, लेकिन चलने के बावजूद फिर भी दिक्कतें थी। तो मार्च 2021 में फिर एक बार देखा गया कि Supreme Court ने जजमेंट दिया है कि महिलाओं को परमानेंटली कमीशन कीजिए और इस दौरान यह देखा गया कि जो भी कानून या नियम बीच में आ रहे थे महिलाओं को परमानेंटली कमीशन किए जाने के लिए, Supreme Court ने उन सभी भेदभावपूर्ण मानदंडों को पूरी तरह से रद्द करने का आदेश भी दे दिया था। यह चीज़ें भी हमने देखी थी। अधिकार है Supreme Court को, जब आप बड़े बड़े कानूनों को रद्द कर सकते हैं, एक्ट्स आप निपटा सकते हैं, तो उस स्थिति में छोटे छोटे नियम तो बिल्कुल आप साइड कर ही सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ये पिछले दो मामले रहे हैं। अब तीसरे मामले में Supreme Court किस प्रकार का जजमेंट देगा यह भी देखने वाला होगा। हालांकि जिस प्रकार की जजमेंट जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब दे रहे हैं, यह भी अपने आप में इतिहास रच रहा है अलग अलग रूप में। ठीक है, तो कुछ ना कुछ नया हम लोग को यहाँ देखने को मिलेगा। हालांकि जब मार्च 2021 में Supreme Court ने कहा था कि परमानेंटली कमीशन कीजिए और जो भेदभावपूर्ण मानदंड है उनको आप साइड कर दीजिए, तो उसके बाद देखा गया कि एक बड़ा परिवर्तन हुआ व्यवस्था में।
और वर्ष 2021 में देखा गया कि 244 महिला अधिकारियों को सेना के अंदर परमानेंटली कमीशन करना उस समय शुरू हुआ था। तो सबसे पहले देखा गया कि 244 महिलाओं को कमीशन किया गया, हथियार और अलग अलग जो सर्विसेज थी उनके अंदर परमानेंटली कमीशन इनको किया गया था और कर्नल के पद पर पदोन्नति करने के लिए इनके लिए खास चयन बोर्ड बनाया गया था। तो जो चयन बोर्ड बनाया गया था उसको नाम दिया गया था नंबर थ्री चयन बोर्ड। तो इसके ऊपर जिम्मेदारी थी कि आप महिलाओं को चुनें, जो भी महिला अधिकारी हैं हमारे पास में, उनमें से फिर आप देखें जो भी विशेष आपको लगते हैं, खास लगते हैं, योग्य लगते हैं, उनको आप कर्नल के पद पर पदोन्नत कर दीजिए। तो इस दौरान देखा गया कि लेफ्टिनेंट कर्नल से कर्नल के पद पर जिन महिलाओं को पदोन्नत किया गया उनकी संख्या 108 थी। और यह घटना जो है यह जनवरी 2023 की है। इस समय 108 महिला अधिकारियों को सूचीबद्ध किया गया था और लेफ्टिनेंट कर्नल से कर्नल के पद पर पदोन्नत किया गया। हालांकि इसी दौरान एक खास घटना हम लोग के सामने यह होती है कि 108 महिला अधिकारियों को पदोन्नत तो कर दिया गया, लेकिन इस दौरान एक संख्या थी लगभग 160, यानी कि लगभग 150 महिला अधिकारी थी जिनको चयन नहीं किया गया, जिनको सूचीबद्ध नहीं किया गया। तो यही जो महिला अधिकारी थी यही पहुंची थी Supreme Court और इन्होंने Supreme Court के सामने पूरा का पूरा मामला प्रस्तुत किया था, जिसके बाद से हम देख रहे हैं कि सुनवाई इस प्रकार चल रही है, अभी अंतिम निर्णय नहीं हो पाया। तो जैसा भी रहेगा चीज़ों को जानेंगे, समझेंगे, आगे देखेंगे, लेकिन अब तक की जो पूरी कहानी है ये आप लोग के सामने है और चीज़ें इसी प्रकार से चल रही हैं। चीज़ें क्लियर हैं। तो ऐसा नहीं कि वर्क नहीं हुआ, वर्क हुआ हो हुआ है यहाँ पर। और इसके साथ ही यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली यही है कि जो Central Government है और वहीं इसके अलावा जो हमारी Indian Army है उसकी तरफ से चीज़ें बताई गई हैं। उन्होंने कहा है कि देखिए अलग अलग पैटर्न जो है वैसा कुछ नहीं है, सिस्टम जिसके लिए जो चला आ रहा है वही है। महिलाओं के लिए स्पेशल बोर्ड बनाए जा रहे हैं, उनके आधार पर ही कार्य हो रहा है, तो वही स्वीकृत है अभी व्यवस्था में। वहीं पुरुषों का जो है सिस्टम वह सामान्य तौर पर चल रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग ही उनको पदोन्नत किया जा रहा है। हालांकि भेदभाव कहीं से कहीं तक कुछ भी नहीं है, चीज़ें सबके लिए समान है, तो किसी प्रकार का विचार मन में लाना जरूरी नहीं है। वहीं दूसरी चीज़ यही है, इन्होंने यह भी कहा है कि देखिए एक समय पर सबको पदोन्नत करना भी संभव नहीं है, तो अपनी अपनी बारी का सबको इंतजार भी करना होगा। अब जब यहाँ पर 108 महिला अधिकारी पदोन्नत हो गए हैं तो जो बाकी हैं उनको थोड़ा इंतजार कर लेना चाहिए, ताकि जब उनका भी नंबर आए तो उनको पदोन्नति का मौका मिल जाए। चीज़ें क्लियर हैं। तो अभी लेकिन ये Supreme Court पहुंच गए हैं। इसके साथ ही ज़रूरी है कि हम लोग सेना में महिलाओं का इतिहास पढ़ लें, क्योंकि केस तो हम लोगों ने समझ लिया क्या है, बाकी कुछ जो बड़ा निर्णय आएगा तो हम चीज़ों को दोबारा देखेंगे। लेकिन क्या स्थिति रही है सेना में महिलाओं की, कितना संघर्ष करना पड़ा है महिलाओं को सेना में आने के लिए, एक बार ज़रा हम लोग समझते जानते हुए आगे बढ़ते हैं। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से हम देख रहे हैं कि महिलाएं जो हैं वह आर्मी से जुड़ी हुई हैं। तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारतीय सेना में महिलाएं शामिल रहीं। 1942 में एक खास विंग बनाई गई थी, महिला सेना कॉर्प्स। तो विमेन आर्मी कॉर्प्स के नाम से बनाई गई थी यह पूरी की पूरी विंग। इसके अंदर महिलाएं ही हुआ करती थी। इन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भूमिका निभाई। लेकिन जिस समय भारत आज़ाद हुआ और 1950 में हमने अपना आर्मी एक्ट तैयार किया, तो आर्मी एक्ट तैयार करने के साथ ही यहाँ पर यह देखा गया कि सिर्फ और सिर्फ महिलाओं को अब केंद्र सरकार वाली जो शाखाएं होंगी उनमें ही काम करने का, यानी कि उनमें ही सर्विस का मौका दिया जाएगा। इसके अलावा बाकी सभी और क्षेत्र में महिलाएं शामिल नहीं होगी। तो सिर्फ और सिर्फ Central Government वाली में महिलाएं सीमित हो गई, बाकी सब जगह पे महिलाओं को हतोत्साहित कर दिया गया। वहीं हमने एक खास चीज़ देखी उन्नीस सौ अट्ठावन में। उन्नीस सौ अट्ठावन में आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के नाम से एक खास जो विंग थी महिलाओं की, यहाँ पर महिलाओं की नियमित भर्ती शुरू हो जाती है। ये मेडिकल वाला क्षेत्र था तो बहुत अधिक चीज़ों को सीरियस नहीं लिया गया, साहस के लिए कार्य नहीं समझा गया। आप मेडिकल वाला क्षेत्र संभाल रहे हैं, बस आपको जो वर्क करना है वह आर्मी के लिए करना है। तो यहाँ पर नियमित भर्ती शुरू हो गई महिलाओं की। यह देश में हमारी पहली ऐसा क्षेत्र थी, पहली इकाई थी जिसके अंदर यह सब कार्य हुआ। लेकिन चीज़ें बदली। उन्नीस सौ अस्सी और नब्बे के दशक में देखा गया कि महिलाओं को लघु सेवा के रूप में, यानी कि शॉर्ट सर्विस के लिए कमीशन किया जाना शुरू कर दिया गया था। शॉर्ट सर्विस के लिए फिर महिलाएं जब काम करने लग गई थी तो फिर इन्होंने यह डिमांड की कि हमें परमानेंटली आप कमीशन कीजिए। तो जिस प्रकार से फिर जजमेंट्स आए, मैंने आपको अभी बताए हैं, दो हज़ार बीस का जजमेंट, दो हज़ार इक्कीस का जजमेंट। तो दो हज़ार बीस वाले में ही Supreme Court ने खुद कहा था कि देखिए अब जो आप लैंगिक भेदभाव की चीज़ों को समझते आ रहे हैं, आप शारीरिक अक्षमताओं को समझता हुआ आ रहे हैं, अब चीज़ों को हटा दीजिए, पूर्वाग्रह छोड़ दीजिए और महिलाओं को परमानेंटली कमीशन करने पर आप ध्यान दीजिए। तो उसके बाद से फिर परमानेंटली कमीशन करने का कार्य भी महिलाओं को शुरू कर दिया गया। तो एक छोटी सी हिस्ट्री है महिलाओं की कि किस प्रकार से चीज़ें धीरे धीरे इनकी आगे बढ़ी हैं। आप लोग भी अच्छे से चीज़ों को याद रखिएगा। तो मामला खास है अपने आप में, कुछ प्रश्न बन सकते हैं, जैसा कि एक प्रश्न मैंने आप लोगों को दिखाया था कुछ इस प्रकार से आप लोग के सामने है। तो अपने अब मेंस के नोट्स इसके आधार पर आप लोग तैयार कर सकते हैं, कोई बिना किसी दिक्कत परेशानी के। महत्वपूर्ण विषय है। तो कुछ खास चीज़ अगर आप लोग एड ऑन करना चाहें तो कमेंट में कर सकते हैं। क्या मानते हैं, महिलाओं को आगे बढ़ चढ़ के भाग लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, क्या कहते हैं कमेंट में ज़रूर बताना है आप लोगों ने। और वीडियो अच्छी लगी है, महत्वपूर्ण विषय है, तो बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर करना ताकि वह भी चीज़ों को जाने समझे, और वीडियो को लाइक किए बिना नहीं जाना है। बाकी बातें अगले वीडियो में करेंगे कुछ नए विषय के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.